हेलो, कैसे हैं आप सभी? पूरा उम्मीद है, विश्वास है कि आप सभी स्वस्थ हैं, मस्त हैं, तंदुरुस्त हैं और आप अपनी परीक्षाओं की बेहतर तैयारी में बेहतर ढंग से लगे हुए हैं। आज की यह क्लास जो है class 12th के आर्ट्स वालों के लिए है और खासकर उनके लिए है जिनका सब्जेक्ट है political science, जिसे आप हिंदी में राजनीतिक शास्त्र या राजनीतिक विज्ञान के नाम से भी जानते हैं। तो आज की इस क्लास जो है राजनीतिक विज्ञान का यानी political science का 10वां क्लास है। इससे पहले 9 गो क्लास आप करके आ रहे हैं जिसमें 90 जो है इंपॉर्टेंट 2 नंबर वाला क्वेश्चन कंप्लीट करके आ रहे हैं। आज जो है 91 से लेके 100 तक के 10 क्वेश्चन बिना रटे हुए, बिना आंसर देखे हुए आप अपनी भाषा में याद कर लेंगे, इस बात की गारंटी है पूरी। अगर आप हमारे पुराने विद्यार्थी हैं तो आपको समझाने की आवश्यकता नहीं। अगर आप इस क्लास से नए जुड़े हैं, पूरा वीडियो देखिए, आपको भी जो है मजा आ जाएगा। चलिए आज की सभा को हम लोग जो है शुरू करते हैं। आज का सबसे पहला क्वेश्चन है कि स्वतंत्रता के समय भारत के पास कौन-कौन सी चुनौतियां थीं। यानी जब भारत स्वतंत्र होने वाला था उस समय जो है स्वतंत्रता के समय भारत के पास आखिर कौन-कौन सी चुनौतियां थी। तब भारत के पास चुनौतियां थी धर्म के नाम पे जो अलगाववाद है उसको खत्म करना, जाति प्रथा को जो है खत-, खत्म करना और उसके बाद जो है गरीबी को दूर करना। ये जो है का थी स्वतंत्रता के समय जो है भारत के समक्ष जो है ये तीन जो है अहम चुनौतियां थी कि धर्म के नाम पे जो अलगाववाद हो रहा है यानी कि धार्मिक हिंसा हो रहा है, धर्म को लेकर एक दूसरे लोग आपस में ही लड़ रहे हैं, उसको खत्म करना है। जाति प्रथा, जाति के अनुसार जो है काम को बांटा जा रहा है या जाति के अनुसार ही जो है लोगों को जो है उनका जो है बंटवारा किया जा रहा है, तो जाति प्रथा को खत्म करना और खासकर जो भारत में गरीबी थी उसको दूर करना ही जो है ये तीन चुनौतियां थी स्वतंत्रता के समय किसके पास? भारत के पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि श्वेत क्रांति से क्या तात्पर्य है, मतलब क्या है? तो श्वेत क्रांति, श्वेत का होता है दूध होता है, तो श्वेत क्रांति से यह तात्पर्य था कि दूध का उत्पादन जो है कैसे बढ़ाया जाए।
यानी दूध पहले मान के चलिए कि भारत में 100 लीटर होता था तो उसको 200 लीटर कैसे किया जाए, तो दूध उत्पादन को बढ़ाने के लिए ही जो है श्वेत क्रांति की शुरुआत की गई थी। और श्वेत क्रांति की शुरुआत के अंतर्गत दूध उत्पादन से जुड़े हुए किसानों को सरकार जो है मदद कर रही थी कि आप जो है दूध के उत्पादन को बढ़ाइए। समझ गए? चलिए आपसे जो है एक और प्रश्न जो है पूछेगा कोई कि श्वेत क्रांति जो है किस लिए जो है फेमस है, तो श्वेत क्रांति जो है दूध उत्पादन के लिए फेमस है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक ध्रुवीयता का क्या अर्थ है, यह कब प्रारंभ हुआ? एक ध्रुवीयता जो है 1991 में प्रारंभ हुआ। और एक ध्रुवीयता का तात्पर्य क्या है तो समझिए थोड़ा, यानी कि जब पूरे देश पर किसी एक देश का जब कब्जा होता है, यानी कि पावर चलता है, तो उसी को एक ध्रुवीयता कहते हैं। जैसे अमेरिका जो है सब चीज से, पैसा से, उसके बाद देश में बड़ा से, सब चीज से जो है वो का है परिपूर्ण है, तो अमेरिका जो है कोनो देश पे राज कर सकता है। तो अमेरिका ने ही शुरुआत किया था 1991 में एक ध्रुवीयता की। तो आप कह सकते हैं कि एक ध्रुवीयता का मतलब होता है कि जब कोई एगो मजबूत देश, सब चीज से मजबूत देश, सभी देशों पर जो है अपना वर्चस्व बनाए रखता है, अपना जो है शक्ति रूप जो है उन पे जो है अपनाए हुए रखता है, तो उसको एक ध्रुवीयता कहते हैं। और इसकी शुरुआत जो है 1991 यानी 1991 में अमेरिका के द्वारा ही शुरू किया गया था। ठीक है, चलिए क्वेश्चन है 1975 में आपातकाल के घोषणा के कारण बताइए। भारत में अगर आपका जन्म जो है 1975 तो छोड़िए, आपके माता पिता या दादा दादी का जन्म हुआ होगा, हम भी जो है 2000 के बाद ही जो है जन्म हुआ है, ये भी ख्याल रखिएगा। तो 1975 के जो जन्म हुए हैं तो उनसे पूछिएगा कि 1975 में आपातकाल लगल था, इमरजेंसी लगा था, आखिर ये आपातकाल लगने के पीछे कारण क्या था बताइए। तो जानते हैं 1975 में आपातकाल लगने के पीछे कारण क्या था? तो इलाहाबाद उच्च न्यायालय का निर्णय, यानी इलाहाबाद उच्च न्यायालय में जो है एक निर्णय सुनाया गया था जो सरकार के खिलाफ था, ये जो है एक कारण था। और दूसरा था कि विरोधी दलों का जो है सरकार पर दबाव बनाना, यानी जो विपक्ष की पार्टियां थी वो जो है सरकार पे दबाव बना रही थी। और तीसरा कारण था इंदिरा गांधी को सरकार से हटाना।
तो इसी कारण जो है इंदिरा गांधी उस समय जो है सरकार में थी, उन्होंने आपातकाल की घोषणा कर दिया जिससे जो है उनका सरकार बच जाए। बात समझें, 1975 में आपातकाल के घोषणा, यानी 1975 में आपातकाल लग गया था, इसके पीछे रीजन का रहा तो आपको बताना है <clears throat> कि 1975 के पीछे आपातकाल का जो है तीन गो महत्वपूर्ण रीजन रहा कि इलाहाबाद के हाई कोर्ट में जो फैसला सुनाया गया वो सरकार के खिलाफ था। दूसरा, सरकार पे जितने भी राजनीतिक जो विपक्षी पार्टियां थी वो दबाव बना रही थी। और तीसरा, अपनी सरकार को बचाने के लिए इंदिरा गांधी जी ने जो है आपातकाल की घोषणा कर दी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नर्मदा बचाओ के पक्ष एवं विपक्ष में तर्क दीजिए। यानी नर्मदा बचाओ जो है एक अभियान चला था, इसके पक्ष में बताना है कि क्या पक्ष, कहने का मतलब नर्मदा बचाओ के क्या जो है सही परिणाम हुए और क्या जो है इस इसके जो है गलत परिणाम हुए, यानी विपक्ष के बारे में बताना है। तो नर्मदा बचाओ जो है पर्यावरण बचाने के लिए जो है एक आंदोलन की जो है शुरुआत की गई थी, जिस शुरुआत जिसको जो है नाम दिया गया नर्मदा बचाओ आंदोलन। यानी नर्मदा नदी है तो इसी को जो है पर्यावरण को सुरक्षित करने के लिए, नर्मदा नदी को जो है साफ सुथरा ये सब करने के लिए एक आंदोलन की शुरुआत की गई जिसका नाम रखा गया नर्मदा बचाओ आंदोलन। अभी नर्मदा बचाओ एक पक्ष वाला बात का है, तो इसका पॉजिटिव बात ये रहा कि नर्मदा बचाओ आंदोलन जब शुरुआत हुई तो देश में पर्यावरण को जो है शुद्ध करने के लिए लोग जो है प्रेरित हुए और नदियों को जो है साफ करने लगे, नदियों में बेकार पदार्थ जो है थोड़ा कम बिगने लगे, तो ये पॉजिटिव चीजें रही। दूसरी जो नेगेटिव चीज इसका रहा कि नर्मदा बचाओ के आंदोलन के तहत जो है पानियों का जो है बंटवारा कर दिया गया। नर्मदा बचाओ आंदोलन जब हुआ तो का हुआ तो पानियों का बंटवारा हो गया। कुछ राज्यों ने जो है कहा कि नर्मदा का आधा पानी मेरे तरफ रहेगा और नर्मदा का आधा पानी जो है दूसरे राज्य के तरफ रहेगा। तो राज्यों में जो है का हुआ, मतभेद मतभेद हो गया। बात समझ में आपको आया? नहीं समझ में आया फिर से समझिए। नर्मदा बचाओ आंदोलन पर्यावरण बचाने के बचाने के लिए जो है एक आंदोलन किया गया था। तो इस आंदोलन का पक्ष यानी पॉजिटिव बातें ये रहा कि नर्मदा बचाओ आंदोलन की जब शुरुआत हुई तो बहुत सारे लोग इसमें जुड़े और नदियों को लोग साफ करने लगे, नदियों में कम गंदा पदार्थ कम बिगने लगे, ये पॉजिटिव बातें रहीं। लेकिन नर्मदा बचाओ के अंतर्गत पानियों का बंटवारा हो गया, नर्मदा नदी को जो है राज्य जो है बांट लिए कि नहीं, इन्ने के पानी हमर राज्य के है, इन्ने के पानी मेरे राज्य का है, ठीक है। तो ये जो है नेगेटिव भी रहा। चलिए ये जो है आप समझ गए, और जिससे जो है दो गो राज्य में का हुआ तो मतभेद उत्पन्न हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर दक्षिण संवाद का क्या ध्येय था, बताइए। यानी उत्तर और दक्षिण में संवाद हुआ, बातचीत हुआ, उसका क्या ध्येय था, यानी क्या मतलब था, बताइए। तो उत्तर दक्षिण संवाद का जो है ध्येय यह रहा कि उत्तर के उत्तरी गोलार्ध में जो भी राज्य हैं, जो भी राष्ट्र हैं, जैसे अमेरिका, वो दक्षिणी गोलार्ध में जो देश हैं उनसे बात करके जो है समझौता करना चाहते थे। यानी कि भारत पूरा विश्व जो है दूगो गोलार्ध में बटा हुआ है, एगो उत्तरी गोलार्ध आ एगो दक्षिणी गोलार्ध है। उत्तरी गोलार्ध में जो है अमेरिका है और भी यूरोप के जो है बहुत सारे देश हैं, तो वहीं दक्षिणी गोलार्ध में जो है एक तरफ बहुत सारे देश हैं, देश हैं। तो इन दोनों जो है देशों के बीच संवाद किया गया कि हम लोग आपस में समझौता बना कर रखेंगे, तो इसी को नाम दे दिया गया उत्तर दक्षिण संवाद। बात समझ में आया? चलिए वेरी गुड। आपके मन में कुछ प्रश्न तो आ रहा होगा कि सर ठीक है आप समझा दे रहे हैं, इसका पीडीएफ नोट्स तो दीजिए जिससे हम लोगों को काफी अच्छा से समझ में आ जाए। हम आपको बताए हैं ना, अगर आपके आर्ट्स के कोई भी सब्जेक्ट हो, history, geography, political science, economics, psychology, sociology, home science, Hindi, English, सबके दो नंबर वाला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पांच नंबर वाला important question, chapter wise objective, test series, recorded video, PDF notes, question bank solution, ये सभी चीजें आपको दी जाती है जिससे आप जो है आर्ट्स में जो है 450 प्लस स्कोर कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होता है जिसका नाम होता है SGS classes. SGS classes application आप डाउनलोड कर लीजिए और यहीं से जो है आपको आर्ट्स का कोर्स मिल जाएगा जिसमें आपको सब चीज मिल जाएगा, है कि नहीं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन है ग्लासनोस्ट और पेरेस्ट्रोइका से आप क्या समझते हैं, बताइए। ग्लासनोस्ट और पेरेस्ट्रोइका से जो है आप क्या समझते हैं, बता सकते हैं? तो आपको हम बता दें कि ग्लासनोस्ट और पेरेस्ट्रोइका जो है एक प्रकार का नीति है। नीति मीन्स का होता है नियम है। ग्लासनोस्ट और पेरेस्ट्रोइका जो है एक प्रकार का जो है नीति है, नियम है। इस नियम के अंतर्गत होता क्या है तो उसको समझिए। इस नियम के अंतर्गत होता है कि सोवियत रूस के सरकारी संस्थानों में जो है खुलापन एवं पारदर्शिता को लाना।
यानी कि ग्लासनोस्त और पेरेस्ट्रोइका ये एक प्रकार का नियम है जो रूस, रूस एगो देश है, यहाँ पे जो भी सरकारी संस्थान है वो जो भी काम कर रही है उस काम को जनता को दिखाना होगा, जनता को बताना होगा। किसके तहत? ये ग्लासनोस्त और पेरेस्ट्रोइका नियम के तहत। सोवियत रूस के सरकारी संस्थानों के कामों में जो है पारदर्शिता लाने के लिए ये नियम का जो है शुरुआत किया गया था। बात समझ गए? चलिए गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीसरी दुनिया से आप क्या समझते हैं सर बताइए। तीसरी दुनिया से आप क्या समझते हैं, आप कोई बता सकते हैं? नहीं बता सकते हैं। तो आइए समझते हैं। वैसा देश जो ना किसी नाटो से संबंधित हो, ना सोवियत संघ से संबंधित हो। नाटो एक प्रकार का संगठन है जिसमें बहुत सारे देश जो हैं जुड़े हुए हैं। सोवियत संघ भी जो है एक प्रकार का संगठन है जिसमें बहुत सारे देश जो हैं जुड़े हुए हैं। तो जो देश इन दोनों संगठनों में नहीं जुटा है उन्हीं देशों को हम लोग कहते हैं क्या? तो उन देशों को हमनी के कहते हैं कि वो देश जो है तीसरी दुनिया के देश हैं। काहे कि पहली दुनिया के नाटो हैं, दूसरी दुनिया के जो हैं सोवियत संघ वाले देश हैं, और तीसरी दुनिया जो ये दोनों में नहीं आते हैं। बात समझ गए? गुड। नेक्स्ट है, वीटो शक्ति क्या है और वह किसे प्राप्त है? वीटो शक्ति क्या है समझिए। अगर विधानमंडल के सदस्य जो हैं, विधानमंडल कहने के मतलब कि संसद के दोनों सदनों, लोकसभा और राज्यसभा से कोई बिल पास हो जाता है और उस बल, उस बिल को जो है रोकने का काम करता है राष्ट्रपति, या उस बिल को आगे बढ़ाने का काम भी करता है राष्ट्रपति, तो राष्ट्रपति को एक पावर जो है दिया गया है कि विधानमंडल के सख्त, विधानमंडल के जो है सदस्यों द्वारा कोई बिल पास किया गया है और आपको अच्छा नहीं लगता है, आप इसे आगे नहीं बढ़ाना चाहते हैं, तो आप इस ब-, आप इस बिल को कहिए कि नहीं पास होगा। कैसे कह सकते हैं? तो आपके पास एक प्रकार का पावर है जिस पावर का नाम है वीटो पावर, यानी कि वीटो शक्ति। आइए थोड़ा इसको और जो है हम डीपली से आपको समझाते हैं। वीटो शक्ति जो है क्या होता है, तो जैसे कि सुरक्षा परिषद में जो है पंद्रह गो देश जो है भाग लेते हैं। सुरक्षा परिषद में पंद्रह गो देश, जिसमें पांच गो देश जो है अस्थायी रूप से होते हैं और नौ गो देश जो हैं अस्थायी रूप से होते हैं। के गो? पांच गो देश अस्थायी यानी कि पांच गो फिक्स है कि रहेंगे, नौ गो देश कोई भी रहेगा जो अस्थायी है जिसे कभी भी हटाया जा सकता है।
तो इसमें से नौ गो को जो है, नौ गो को जो है अगर वोट मिल गया किसी नियम को पारित करने के लिए तो वो नियम जो है आगे बढ़ सकता है, कोई भी जो है इसे नहीं हटा सकता है। लेकिन उन नौ गो सदस्यों में ये पांचों अस्थाई सदस्य होना चाहिए, क्योंकि इन पांचों के पास जो है वीटो शक्ति मौजूद है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे ये पांच गो समझ लीजिए कि आपके घर में जो है पापा हैं, दादा हैं, चाचा हैं और भी बड़े पापा हैं, पांच गो हैं। आ, आप नौ गो जो है बच्चा लोग हैं। तो का आप नौ लोग बच्चा लोग चाहेंगे कि कोई नया चीज घर में बने? बनेगा जब तक कि पापा दादा के जो है पांचों लोगों का सहमति नहीं होगा, काहे कि सीनियर लोग हैं। उसी तरह पांच गो जो है, पंद्रह गो देश जो है का है तो सोवियत संघ में जो है जुड़ा हुआ है, यानी कि राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद में जुड़ा हुआ है। तो ये पांचों अस्थाई सदस्यों के पास जो है वीटो पावर जो है मिला हुआ है। बात समझ गए? चलिए, वीटो शक्ति आप समझ गए। तब आज का जो है नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन जो है आप लोगों के लिए है, और उका है तो क्वेश्चन है कि वामपंथी दल से आप क्या समझते हैं, बताइए। ये वामपंथी दल जो है वो क्या होते हैं, आपको जो है पता है? नहीं पता है तो आप जो है हमसे समझिए। वैसे दल जो समाज के भेदभाव, गरीबी और शोषण के विरुद्ध जो है सरकार से लड़ते हैं, उन्हीं दलों को जो है वामपंथी दल कहा जाता है। जैसे सरकार के खिलाफ जो पार्टियां गरीबी, शोषण, अलगाववाद के खिलाफ लड़ती है, उन्हीं दल को जो है वामपंथी दल कहते हैं। मतलब सरकार है और सरकार जो है कोई नियम आके जो है गरीबों पे थोप दे रहा है, कोई नियम आके जो है गरीबों पे लाद दे रहा है, तो इस नियम का विरुद्ध जो दल करते हैं, जो पार्टियां करती है, उन पार्टियों को हम लोग जो है वामपंथी दल बोलते हैं। बात समझ गए? चलिए, वेरी गुड। अब दसों में से कौन सा ऐसा प्रश्न था जो आपको याद नहीं हुआ? अगर गलती से कोई प्रश्न आपको याद नहीं हुआ, आप इस क्लास को दोबारा देख लीजिए, आप भूल नहीं पाएंगे। और उसके बाद SGS CLASSES से जो है आप नोट्स ले लीजिए, आप कहियो नहीं भूल पाएंगे, है कि नहीं? तो अब जो है आप लोग जो हैं सौ गो क्वेश्चन political science में पूरे कर चुके हैं। तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए आप सभी से हम विदा चाहेंगे। मिलते हैं, धन्यवाद।